Welcome back friends, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash में। एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है जो कि डायरेक्टली जुड़ी हुई है यूपी टेट के रिजल्ट से, और साथ ही साथ ऐसे अभ्यर्थी जो मात्र तीन अंकों से यूपी टेट की परीक्षा में डिस्क्वालीफाई हो रहे थे, उनके इस परीक्षा को पास करने की संभावना भी बढ़ गई है। और डायरेक्टली ये भी कहा गया है कि जो अभ्यर्थी यानी कि इस रिवाइज रिजल्ट में जो अभ्यर्थी पास होंगे तो उनको भी शिक्षक भर्ती परीक्षा में आवेदन करने का मौका मिलना चाहिए और इसलिए शिक्षक भर्ती परीक्षा में आवेदन की तिथि बढ़ाई जानी चाहिए। और डेफिनेटली अगर शिक्षक भर्ती परीक्षा में आवेदन की तिथि जो कि लास्ट डेट है 20 दिसंबर यानी कि कल, अगर ये डेट बढ़ती है तो इसका सीधा सीधा असर पड़ेगा शिक्षक भर्ती परीक्षा की तिथि पर जो कि 6 जनवरी को होनी है। तो फ्रेंड्स करेंगे पूरी खबर का विश्लेषण, लेकिन शुरू करने से पहले मैं आपको एक छोटी सी सूचना देना चाहता हूं कि अनअकेडमी लर्निंग ऐप पर हमारे कोर्सेज अब बिल्कुल फ्री में उपलब्ध हैं। अगर आप N T A, U G C NET, C S I R NET के साथ साथ पी एच डी और एम फिल एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और इसी के साथ अगर आप शिक्षक भर्ती परीक्षा के बारे में भी तैयारी कर रहे हैं तो हमारे कोर्सेज इसके लिए आप देख सकते हैं अनअकेडमी के लर्निंग ऐप पर। डाउनलोड कीजिए अनअकेडमी का लर्निंग ऐप, सर्च कीजिए ज्ञान प्रकाश लिखकर, हमारी प्रोफाइल मिलेगी और यहाँ पर आपको फॉलो का बटन को प्रेस कर लेना है। धन्यवाद। तो फ्रेंड, जहाँ तक मैं आपको बता रहा था कि सुबह मैंने आपको मॉर्निंग न्यूज़ में अपडेट किया था कि कोर्ट के आदेश के अनुसार ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने प्राथमिक स्तर में उर्दू के सेक्शन को अटेम्प्ट किया था तो उनको उर्दू के सभी जितने भी अभ्यर्थी थे उनको समान अंक देने के बारे में कोर्ट का आदेश आया था। पूरी खबर क्या थी? पूरी खबर ये थी कि यूपी टीईटी 2018 में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने उर्दू विषय के प्रश्नपत्र सीरीज डी के प्रश्न संख्या इकसठ और बी के प्रश्न संख्या 75 और अन्य सीरीज में इस प्रश्न को भ्रामक माना है। कहा कि यह प्रश्न ही गलत है। ऐसे में इस प्रश्न पत्र की परीक्षा देने वाले सभी अभ्यर्थियों को समान रूप से एक एक अंक दिया जाए। न्यायमूर्ति अजीत कुमार ने शिल्पा सिंह व कई अन्य की याचिकाओं की सुनवाई करते हुए यह आदेश दिया। कोर्ट ने डी सीरीज के प्रश्न संख्या 55, सी के प्रश्न संख्या 38 और 127 तथा डी के प्रश्न संख्या 109 पर बहस पूरी होने के बाद राज्य सरकार को समय देते हुए 19 दिसंबर यानी कि आज अपना पक्ष रखने के लिए कहा था। साथ ही संस्कृत विषय के ए सीरीज के प्रश्न संख्या छाछठ पर सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी को निर्देश दिया था कि वह विशेषज्ञ की राय लेकर बुधवार को कोर्ट में जानकारी दें। तो फिलहाल फ्रेंड्स, अब कोर्ट में क्या हुआ इसके बारे में भी अपडेट आ चुकी है और इस अपडेट के अनुसार जो कुछ भी खबर निकल के आ रही है वो खबर मैं आपको एज इट इज बताने वाला हूं। और इस खबर के मुताबिक निश्चित रूप से आवेदन करने की तिथि तो बढ़ ही जाएगी। देखिए यहाँ पर यह खबर है कि हाई कोर्ट का आदेश नए सिरे से जारी होगा, यूपी टीईटी का रिजल्ट, हजारों अभ्यर्थियों को मिलेगा फायदा। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने टीईटी में पूछे गए तीन सवालों को गलत मानते हुए इनका कोई भी विकल्प चुनने वाले अभ्यर्थियों को नंबर देकर नए सिरे से रिजल्ट जारी करने का आदेश दिया है।
खबर क्या है फ्रेंड्स? खबर यह है कि यूपी में टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि टीईटी में सफल नहीं होने वाले लाखों अभ्यर्थियों के लिए एक राहत भरी खबर आई है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने टीईटी में पूछे गए तीन सवालों को गलत मानते हुए इनका कोई भी विकल्प चुनने वाले अभ्यर्थियों को नंबर देकर नए सिरे से रिजल्ट जारी करने का आदेश जारी कर दिया है। इतना ही नहीं, अदालत ने यह भी आदेश दिया है कि साढ़े उनहत्तर हजार, यहाँ पे गलत हो गया है, मामला सिर्फ उनहत्तर हजार का है, तो उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के ऑनलाइन आवेदन की या तो अंतिम तारीख 20 दिसंबर से बढ़ा दी जाए या फिर मौखिक आदेश जारी कर बाकी अभ्यर्थियों को भी आवेदन करने का मौका दिया जाए। यानी कि ऐसे अभ्यर्थी जो मात्र दो तीन अंकों से असफल हो रहे थे, अगर वो पास हो रहे हैं तो उनको भी शिक्षक भर्ती परीक्षा में शामिल करना जरूरी है, ऐसा कोर्ट का आदेश है। तो अदालत के फैसले के बाद नए सिरे से टीईटी का रिजल्ट जारी होने पर किसी पास अभ्यर्थी का नुकसान तो नहीं होगा, क्योंकि तीन अंक तो बढ़ेंगे ही, लेकिन हजारों की तादाद में असफल अभ्यर्थी अब पास जरूर हो जाएंगे और शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन भी कर सकेंगे। हाई कोर्ट के आज के फैसले के बाद अब यूपी सरकार व परीक्षा नियामक प्राधिकारी को यह फैसला लेना है कि उनहत्तर हजार पाँच सौ, मामला सिर्फ उनहत्तर हजार का ही है, ठीक है, टीचर्स भर्ती के ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तारीख बढ़ाई जाएगी या फिर मौखिक आदेश देकर अनुमानित जो पास छात्रों को आवेदन का मौका दिया जाएगा। ध्यान रहे कि यह मामला सिर्फ उर्दू और संस्कृत के छात्रों से जुड़ा हुआ होगा, क्योंकि उर्दू और संस्कृत के जो प्रश्न थे उन्हीं को लेकर उन्हीं को लेकर विवाद था और उन्हीं के सापेक्ष ही अंक बढ़ेंगे भी। तो इस बारे में परीक्षा नियामक प्राधिकारी के अफसरों का कहना है कि हाई कोर्ट के आदेश को समझकर ही कोई फैसला लिया जाएगा। मामले की सुनवाई जस्टिस के अजीत की बेंच में चल रही थी। याचिकाकर्ताओं के वकील सीमांत सिंह के मुताबिक गलत सवाल पूछे जाने पर अदालत ने सख्त नाराजगी जताई है और दोबारा इस तरह की गलती नहीं किए जाने की हिदायत भी दी है। गौरतलब है कि यूपीटीईटी के इम्तहान 18 नवंबर को हुए थे। टीईटी के लिए 17 लाख से ज़्यादा अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। इम्तहान के बाद परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने जो आंसर शीट जारी की उसके आठ सवालों पर विवाद खड़ा हो गया था। दर्जनों अभ्यर्थियों ने हाईकोर्ट में इसे चुनौती दी थी और अदालत ने आज अपने फैसले में एक सवाल को पूरी तरह गलत माना, जबकि दो सवालों के दो दो विकल्पों को सही बताया। अदालत ने इन्हीं तीन सवालों में कोई भी विकल्प चुनने वाले अभ्यर्थियों को नंबर देते हुए नए सिरे से रिजल्ट जारी करने का आदेश जारी कर दिया है। टीईटी की प्रक्रिया के दौरान यूपी सरकार ने उनहत्तर हजार टीचर्स भर्ती का विज्ञापन जारी किया था, जिसमें वही लोग आवेदन कर सकते थे जो टीईटी पास हों। इसके लिए ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तारीख 20 दिसंबर है, जिसे अब बढ़ना तय माना जा रहा है। तो फ्रेंड्स, ये थी खबर। अब इस पर क्या निर्णय लेगी ये तो सरकार के ऊपर डिपेंड होता है, लेकिन संभावना इस बात की अवश्य है कि अगर रिवाइज्ड रिजल्ट जारी होता है तो डेफिनेटली बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे होंगे जो कि अब तक फेल थे लेकिन वो पास होंगे और वो आवेदन भी करना चाहेंगे। तो जैसा कि कोर्ट का आदेश है तो डेफिनेटली उनके आवेदन के लिए साइट को ओपन जरूर किया जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि डेट के बढ़ने के बारे में आप उम्मीद रख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो डेट बढ़ती है वो सापेक्ष बढ़ती है, उन्हीं अभ्यर्थियों के सापेक्ष या सभी के लिए बढ़ती है, क्योंकि पिछली बार भी ऐसा हो चुका है एलटी ग्रेड की परीक्षा में कि जिन लोगों के लिए कोर्ट का आदेश था उन्हीं के लिए डेट बढ़ाई गई थी। तो फिलहाल जितने भी लोग आप लोग हैं, आप लोग अगर आवेदन कर रहे हैं तो आवेदन को कंप्लीट करने की कोशिश कीजिए, ठीक है, बस यही निवेदन है। बाकी अगर डेट बढ़ती है तो ये अच्छी बात है, और अगर परीक्षा की तारीख आगे जाती है तो ये भी आपके लिए एक अच्छी ही बात होगी, क्योंकि आपको तैयारी करने के लिए थोड़ा सा मौका और भी मिल जाना चाहिए और मिल भी जाएगा। तो निश्चित रूप से यह खबर आपके लिए काफ़ी सकारात्मक है। आप सकारात्मक रूप से ही रहेंगे तो परीक्षा में भी अच्छे अंक आप जरूर हासिल करेंगे। तो फ्रेंड्स ये थी अब तक की लेटेस्ट अपडेट, और बाकी के अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ऑन करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, और साथ ही साथ हमारे एंड्रायड ऐप को भी आप डाउनलोड कर लीजिएगा। ऐप स्टोर पर आप सर्च कीजिए, प्ले स्टोर पर Study with Gyan Prakash लिखकर। बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।